हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं Relative Motion के बारे में, सापेक्षिक गति के बारे में। इससे भी नीट में क्वेश्चन आता है और एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। सापेक्षिक गति किसे कहते हैं? तो किसी भी वस्तु का किसी अन्य वस्तु या किसी निर्दिष्ट तंत्र के सापेक्ष गति को क्या कहते हैं हम? सापेक्षिक गति कहते हैं। यदि हम उन दोनों वस्तुओं की वेग की बात कर रहे हैं या वेग की सापेक्ष देख रहे हैं तो उसको सापेक्षिक वेग बोलेंगे, और हम उनके चाल को कंपेयर कर रहे हैं तो सापेक्षिक चाल, और त्वरण की हम बात करेंगे तो उसको सापेक्षिक त्वरण बोलते हैं। हम देख रहे हैं कि यहाँ पे दो कारें हैं, कार ए और कार बी। कार ए का वेग है वी ए और कार बी का वेग है वी बी। तो हम देखेंगे कि कार वी, कार ए का बी के सापेक्ष, तो कार ए का बी के सापेक्ष जो वेग होगा वो वी ए बी होगा। जिसका सापेक्ष निकालना है, जैसे कार ए का तो ए पहले आएगा और बी जिसके सापेक्ष हम निकालें वो बाद में आएगा। जैसे velocity of car A, velocity of car A with respect to B, और यहाँ पर हम देखेंगे तो velocity of car B with respect to A, तो पहले यहाँ पर बी आ जाएगा। ठीक है, यदि दोनों कारें समान दिशा में चल रही है, ठीक है, तो हम इसको नेगेटिव कर देते हैं। जैसे एक कार जो है वो आगे चल रही है और दूसरी कार भी आगे चल रही है, तो दोनों का जो रिलेटिव आएगा वो माइनस में आ जाएगा। और दोनों कारें अगर विपरीत दिशा में चल रही है, जैसे ये चल रही है, तो इनका जो है वो वेलोसिटी है वो जुड़ जाता है। इसके बारे में हम आगे अच्छे से बताएंगे। जैसे हमने यहाँ पर एक बना रखा है कि अगर हम सबसे पहले क्या लेंगे कि जो आगे का डायरेक्शन होगा उसको हम पॉजिटिव लेते हैं और पीछे के डायरेक्शन को हम नेगेटिव लेते हैं। अगर हम यहाँ पर लिखे velocity of A with respect to B, तो यहाँ पर क्या होगा, V A minus V B, ये फॉर्मूला है। लेकिन जो वी ए है वो तो आगे पॉजिटिव डायरेक्शन में चला है, लेकिन जो वी बी है वो भी पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहा है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, दोनों ही नेगेटिव आ जाएंगे। तो समान दिशा में चलते हैं तो नेगेटिव आ जाएगा। अब हम बात करते हैं कि आगे तो पॉजिटिव है लेकिन पीछे क्या है, नेगेटिव है। अब हम बात करते हैं velocity of A with respect to B, तो ये आ जाएगा V A minus V B. अब वी ए जो है वो पॉजिटिव में चल रहा है तो वी ए माइनस तो जो फॉर्मूला में है वो आएगा, और बी जो है वो नेगेटिव डायरेक्शन में चल रहा है तो ये आ जाएगा नेगेटिव। और जब हम पूरा इसको देखेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो हम इसको पूरा डिराइव करके जब हम लिखते हैं, वैसे भी लिख सकते हैं लेकिन आप डायरेक्ट याद रखो तो अच्छा रहेगा। सेम डायरेक्शन में है तो नेगेटिव, विपरीत डायरेक्शन में है तो पॉजिटिव। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यहाँ पर एक बस दे रखी है वो कि 25 किलोमीटर पर आवर से चल रही है, एक स्कूटर है जो कि 10 किलोमीटर पर आवर से, और कार जो है वो 40 किलोमीटर पर आवर से चल रही है। हमको पूछा है कि velocity of bus with respect to scooter, तो वेलोसिटी ऑफ बस कितना है उसमें से हमको माइनस फॉर्मूले के आधार पर देख रहे हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो साइन कन्वेंशन के अनुसार हम यहाँ पर जो है इस साइड प्लस लेंगे, इस साइड जो हम माइनस लेंगे। स्कूटर जो है वो माइनस में चल रहा है, ठीक है, और बस का जो वेलोसिटी है वो 25 माइनस फॉर्मूला का, और स्कूटर का वेलोसिटी 10 और माइनस है क्योंकि विपरीत डायरेक्शन, तो 25 और 10 35, तो इसका जो रिलेटिव हो जाएगा वो 35 हो जाएगा। अगर आपको पता है कि विपरीत डायरेक्शन में जो चल रहे हैं तो डायरेक्ट जुड़ जाते हैं तो आप 35 लिख सकते हैं। फिर हम बात करते हैं velocity of bus with car. Car आगे चल रही है और बस भी आगे चल रही है, तो पहले हमको पूछा है कि velocity of bus with respect to car, तो बस को हम आगे लिखेंगे। बस की वेलोसिटी है 25, दोनों सेम डायरेक्शन है इसलिए 40 आ जाएगा और यहाँ पर आंसर आएगा माइनस का 15, है ना, 25 में से माइनस चालीस हम घटाएंगे तो माइनस पंद्रह आएगा। माइनस का अर्थ ये हुआ कि आप बस में बैठकर कार को देख रहे हैं तो आपको बस अपनी जो है, है ना, velocity of bus with respect to car, तो बस आपको पीछे जाती हुई दिखाई देगी, इसलिए आपका नेगेटिव आया। इसी के according velocity of car with respect to scooter 40 और 10, क्योंकि दोनों विपरीत डायरेक्शन में आ रहे हैं तो इसका हो जाएगा 50 किलोमीटर पर आवर। इस प्रकार से आप जो और भी पॉइंट्स दे रखे हैं उसका आप निकाल सकते हैं। फिर हम बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन की जो ए आई पी एम टी में आ रखे हैं। एक सीधी सड़क पर एक बस जो है वो 10 मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही है। एक स्कूटर वाला बस को 100 सेकंड में पकड़ना चाहता है और बस और स्कूटर के मध्य की जो दूरी है वो 1 किलोमीटर है, तो बस का पीछा करने के लिए स्कूटर को किस चाल से चलना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बना देते हैं कि एक स्कूटर वाला यहाँ पर है जो कि आगे की दिशा में जा रहा है और बस जो है वो यहाँ पर खड़ी है जो कि 10 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चल रही है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी मैं किलोमीटर में न लिखकर मीटर में लिख रहा हूँ और जो टाइम लग रहा है वो लग रहा है 100 सेकंड, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं कि, कि जो टाइम होता है या हम निकाल दे कि चाल बराबर दूरी बटा समय। तो दूरी दे रखी है 1000 मीटर, समय दे रखा है 100 सेकंड, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा 10 मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो यहाँ पे वेलोसिटी आ गया 10 मीटर पर सेकंड। अगर हम बात करें, अगर मैं यहाँ पर लिख दूं कि 10 मीटर पर सेकंड इसका वेलोसिटी है और बस का भी वेलोसिटी सेम है, तो क्या स्कूटर वाला बस को पकड़ पाएगा? कभी नहीं, क्योंकि दोनों का डिस्टेंस जो है वो मेंटेन ही रहेगा। तो जो ये वेलोसिटी आई है यह आई है रिलेटिव या सापेक्षिक जो वेग है वो हमने निकाला है। तो सापेक्षिक वेग किसका निकाला है, तो वेलोसिटी ऑफ, यहाँ पर हम लिखेंगे velocity of scooter with respect to bus. यहाँ पर हम एस और ये बी कर देंगे क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहा है इसलिए नेगेटिव हो जाएगा। रिलेटिव जो हमने निकाला हुआ है 10, वेलोसिटी ऑफ स्कूटर हमको निकालना है और वेलोसिटी ऑफ बस हमको दे रखा है 10। तो यहाँ से वेलोसिटी ऑफ स्कूटर आ जाएगा, जब 10 को हम इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 20, है ना। जब आप यहाँ से देखोगे तो ये जब 20 से चलेगा तो उनका रिलेटिव हो जाएगा 10। इससे जब आप रिलेटिव 10 हो जाएगा ना तो आप 1000 मीटर का जो डिस्टेंस है अगर वो 10 के वेग से चले हो तो आपका टाइम जो है वो 100 सेकंड लगेगा, जो कि पहले दे रखा था। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 20 मीटर पर सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि एक 200 मीटर लंबी ट्रेन उत्तर दिशा में 25 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चल रही है। एक छोटा पक्षी ट्रेन के ऊपर 5 मीटर पर सेकंड की दक्षिण दिशा की ओर उड़ रहा है, तो पक्षी उस ट्रेन को कितनी देर में पार कर लेगा? माना कि ये ट्रेन दे रखी है 210 मीटर की और ट्रेन चल रही है नॉर्थ साइड में, पक्षी जो उड़ रहा है वो साउथ साइड में उड़ रहा है। पक्षी का जो वेलोसिटी है वो 5 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। तब दोनों जो है वो सेम डायरेक्शन में नहीं है, विपरीत डायरेक्शन में है, तो दोनों का जो वेलोसिटी है वह जुड़ जाएगा, क्योंकि ट्रेन जो है वो 25 से चल रही है और पक्षी जो चल रहा है वो तीस, अ, पाँच से चल रहा है, तो दोनों को जब हम जोड़ेंगे 25 और 5 को तो उनका जो रिलेटिव वेलोसिटी आ जाएगा वो आ जाएगा 30। अब इसको दूरी कितनी पार करनी है पक्षी को, तो पक्षी को दूरी पार करनी है तो हमको टाइम निकालना है और टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बाई वेलोसिटी। डिस्टेंस हमको 210 दे रखा है जो कि ट्रेन का है, और वेलोसिटी हम रिलेटिव लेंगे तो ये 0 से 0 कट जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा 7 सेकंड में। तो जो 7 सेकंड में है यह पार कर पाएगा। इसके साथ हम एक और कॉन्सेप्ट देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर ट्रेन जो है वो 25 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चल रही है और पक्षी जो है वो 5 मीटर पर सेकंड से चल रहा है या उड़ रहा है। अगर हमको इसमें एक कॉन्सेप्ट आता है कि, या एक ट्रिक मान लो आप उसको, कि हम ट्रेन को रोक देंगे। ट्रेन को रोकने के लिए जितना वो आगे चल रही है वेग से, उतना वेग हम इसमें पीछे लगा देते हैं, और जितना अगर हम इसमें लगाएँगे उतना का उतना हम इसमें भी लगा देंगे। तो ये 25 और 5 हो जाएगा, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में, 25 भी इसी डायरेक्शन में है पक्षी के लिए और 5 भी इसी डायरेक्शन में है। जिस डायरेक्शन में आपने 25 को ट्रेन पर जिस डायरेक्शन में लगाया उस पर ही आप पक्षी पर लगाएँगे, तो 25 और 5 30 हो जाएगा। ट्रेन का दे रखा था आपको 210 और आपका ये आ जाएगा 30, तो ये भी आपका 7 सेकंड आ जाएगा। उसमें आपको माइनस प्लस का देखना नहीं पड़ेगा, जिसका आपको निकालना है उसका उसके जोड़कर आप उसमें कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पुलिस की जीप जो है वो 45 किलोमीटर पर आवर से चल रही है, चोर की जीप को पीछा कर रही है, जो कि चोर की जीप जो चल रही है वो एक सौ तिरपन किलोमीटर पर आवर से चल रही है। तो पुलिस वाला 180 मीटर से पर सेकंड से गोली को दागता है, तो वो जो गोली है वो उस जीप से कितने वेग से टकराएगी। तो हमको पहले जो दे रखा है डाटा वो हम लिख देते हैं। जैसे हमको दे रखा है कि पुलिस की गाड़ी जो है उसको मैं पी से रिनोट कर रहा हूँ, वो चल रही है आपकी 45 किलोमीटर पर आवर से, और जो चोर की गाड़ी है जिसको मैं टी लिख रहा हूँ थीफ के नाम से, तो वो जो चल रही है वो चल रही है आपकी एक सौ तिरपन से। यहाँ पे आ गया एक सौ तिरपन। अब ये दे रखा है किलोमीटर पर आवर से में, तो उसको हम करेंगे चेंज, ठीक है। इसमें आप तीन से काट देंगे उसको तो ये आ जाएगा पंद्रह, ये आ जाएगा सिक्स, यहाँ पे और तीन से करेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच, और यहाँ पे आ जाएगा आपका दो, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा दो। तो मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट पच्चीस बटा दो ही लिख कर बता रहा हूँ, ठीक है, जस्ट वेट। यहाँ पे आपका आ जाएगा पच्चीस बटा दो मीटर पर सेकंड, और यहाँ पर एक सौ तिरपन है, इसको हम पाँच बटा अठारह से करेंगे तो यहाँ से हम इसको तीन से काटेंगे तो ये जाएगा पाँच बार और ये जाएगा एक बार, तो इक्यावन आ गया। और यहाँ पर जब हम काटेंगे तो छः बार चला जाएगा, और फिर हम तीन से बार काटेंगे तो यह सत्रह बार कटेगा, सत्रह तीन इक्यावन होता है, और यहाँ से ये कट जाएगा दो बार, तो सत्रह इंटू पाँच बाई दो, ठीक है, जस्ट वेट, सत्रह इंटू फाइव बाई टू, तो सत्रह का हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा दो, तो इसका जो वेग आ जाएगा, थोड़ी, अ, कैलकुलेशन में टाइम लग गया उसके लिए सॉरी। तो दोनों का वेग हमारा मीटर पर सेकंड में आ गया। और अब ये जो गोली जो फायर कर रहा है वो कर रहा है 180 मीटर पर सेकंड से। तो अब हमको क्या करना है, इसमें से हमको, आ, कोई एक चीज़ को रोक देना है। हम किसको रोकेंगे, हम रोकते हैं चोर की गाड़ी को रोक देते हैं, या आप पुलिस की गाड़ी को भी रोक सकते हो। अगर हम चोर की गाड़ी को रोक रहे हैं या हम पुलिस की गाड़ी को रोक रहे हैं तो आप उस हिसाब से आपको सेट करना है। जैसे हम पुलिस की गाड़ी को रोकें तो यहाँ से हम देखेंगे इसमें हम क्या लगाएंगे, क्योंकि ये पच्चीस बाई टू से आगे चल रही है तो इसमें भी हम ट्वेंटी फाइव बाई टू पीछे लगा देंगे, और सेम हम इस पर भी करेंगे ट्वेंटी फाइव बाई टू पर। तो यह जो है यह तो जीरो वेलोसिटी पर आ जाएगी, लेकिन यह आप आ जाएगी आपका एट्टी फाइव बाई टू, यह आपका आ जाएगा सिक्सटी बाई टू और पीछे बच जाएगा थर्टी मीटर पर सेकेंड से।
गोली जो है मतलब ये आगे चल रही है एक सौ एक तीस मीटर पर सेकंड से और गोली भी जो आगे वो 180 से चल रही है। पुलिस की गाड़ी रुक गई है। अब यहाँ पर हम देखें तो ये इससे किस डायरेक्शन में, अब देखो अगर आप देखें तो यह गोली है वो भी आगे चल रही है, जीप भी आगे चल रही है, तो दोनों सेम डायरेक्शन में, तो दोनों नेगेटिव हो जाएँगी। या आप वापस इस पर लगा सकते हो कि आप पुलिस चोर की गाड़ी को रोक दे तो यहाँ पर आप पीछे भी तीस लगा दो, यहाँ पे भी तीस लगा दो, तो 180 में से तीस गया 150, तो वो गोली जो है 150 से टकराएगी। अन्यथा आप यह भी कर सकते हो कि 180 माइनस तीस हो जाएगा, क्योंकि दोनों जो है वो सेम डायरेक्शन में, तो भी आपका 150 मीटर पर सेकेंड आंसर आ जाएगा। आई होप आपको यह आ, समझ आ गया होगा। देखो हमको निकालना था कि वो किस वेग से टकराएगी। अगर हमने 180 से उसको फायर किया है तो 30 से वो भी आगे जा रहा है। अगर ये रुका रहता ना, रुका कब रहता, जब हम इस पर 30 का पीछे लगाते और 30 का इस पर पीछे लगाते, अब वो रुक गया है तो ये रिलेटिव से चल रहा है 150 से, तो आंसर 150 ही आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को सरल तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि एक बोट जो है थ्री आई फोर जे की रफ्तार से नदी में चल रही है, पानी धरातल के सापेक्ष चल रहा है minus three I minus four J से, तो बोट का पानी के सापेक्ष वेग बताइए। हमको निकालना क्या है, velocity of boat with respect to water. तो इसको निकालने के लिए हमको चाहिए बोट का वेग और दूसरा चाहिए वाटर का वेग, वेग। तो ये जो वेग होता है ना, ये ग्राउंड के सापेक्ष ही होता है, है ना, क्योंकि ग्राउंड के सापेक्ष सब चीज़ चलती है तो हम उसको लिखते या रिनोट नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो हमको दे रखा है कि बोट जो है वो चल रही है three I plus four J से, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं three I cap plus four J cap, और हमको दे रखा है कि velocity of water with respect to ground जो है वो थ्री आई ये दे रखा है माइनस का थ्री आई कैप माइनस का फोर जे कैप, तो यहाँ से तीन और ये तीन प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स आई कैप, ये हो जाएगा एट जे कैप, तो आंसर आप आपका आ जाएगा six I cap plus eight J cap. ये भी क्वेश्चन आ रखा है प्रीवियस ईयर में पंजाब के कुछ पीएमटी बोर्ड्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि एक नदी जो है वो पश्चिम से पूर्व पाँच मीटर पर मिनट से बह रही है और एक व्यक्ति ठहरे हुए पानी में दस मीटर पर मिनट से तैर सकता है, तो उस व्यक्ति को किस दिशा में तैरना चाहिए ताकि वो न्यूनतम दूरी से दक्षिण किनारे की ओर पहुँच जाए। तो नदी जो है वो वेस्ट से ईस्ट की ओर बह रही है पाँच मीटर पर सेकंड से, तो हमने मान लिया कि वो व्यक्ति किसी थीटा एंगल पर बह रहा है और 10 मीटर पर सेकंड इसकी वेग दे रखा है और वो साउथ जो इसका बैंक है या आप उसको कह सकते हो किनारे पर वो पहुंचता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे वेक्टर का यूज़ करेंगे कि यहाँ पर ये 10 दे रखा है, वाटर का जो वेग है या पानी का जो वेग है वो यहाँ पर पाँच है तो यहाँ पर भी पाँच होगा। यह हमको दे रखा है थीटा जो कि हमको निकालना है, तो ये थीटा हो गया, तो ये आपका हो जाएगा, ये आपका कर्ण हो जाएगा दस और पाँच हो जाएगा आपका लंब हो जाएगा। तो हम देखेंगे साइन थीटा जो है जिसमें आता है एल बाई के, लंब बटा कर्ण जो है वो साइन थीटा में ही आता है और लंब दे रखा है आपका पाँच, कर्ण दे रखा है आपका दस, तो यहाँ से आपका आ जाएगा वन बाई टू और साइन थर्टी का मान जो है वो वन बाई टू होता है। तो यहाँ से इस कोण का मान कितना आ गया, इस कोण का मान आ गया थर्टी डिग्री और नाइन्टी डिग्री हम और जोड़ देंगे क्योंकि इस किनारे से हमको ज्ञात करना है, तो आपका आंसर हो जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री किनारे से। एकदम सिंपल है, 120 डिग्री के कोण से जब वो तैरेगा, है ना, यहाँ से तो 30 डिग्री है, नदी से वो 120 तैरेगा तो वो आराम से दूसरी ओर पहुँच जाएगा। आई होप आपको यह सारे कॉन्सेप्ट या सारे क्वेश्चन है और ये जो Relative Motion वाला कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ आया होगा।